Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग Biochemistryandclinicalpathology का चैप्टर नंबर 5 nucleic acid, है ना। Complete chapter in one lecture. Yes, ये पूरा चैप्टर, इसके तीन ही पार्ट हैं, है ना। इसके अंदर क्या क्या है अभी बात करते हैं हम लोग, वो एक ही लेक्चर के अंदर कवर अप हो जाएगा। वैसे तो nucleic acid अपने आप में एक बहुत बड़ा टॉपिक है, ठीक है, बट अपना फार्मेसी यानी कि d pharma की बात करें अगर हम लोग, तो d pharma में केवल nucleic acid को लेकर के हमें क्या क्या पढ़ना है उसकी डेफिनेशन समझनी है, ठीक है ना। उसका मेनली कंपोजिशन, purines और pyrimidines क्या है उनके अंदर, ठीक है, components of nucleoside and nucleotide, इस पे फोकस करना है, और structureofdna खास करके watson and crickmodel, यानी कि अल्टीमेटली हमें एक डीएनए, अगर आपने क्लास ट्वेल्थ में मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस का चैप्टर अच्छे से पढ़ रखा है जिसमें हमने पूरा डीएनए के बारे में समझा हुआ है, तो ये चैप्टर आप लोगों के लिए बड़ा आसान होने वाला है, ठीक है ना। और आखिरी में rna और उसके कुछ फंक्शंस के बारे में जानना है। तो बहुत ज्यादा बड़ा चैप्टर नहीं है, लेकिन हाँ समझने वाला है। जिन बच्चों को नॉलेज नहीं है nucleic acid की, उनको थोड़ा सा यहाँ पे समझना है। बिल्कुल एकदम रिलैक्स होकर बैठ जाओ, कॉपी पेन ले लो, जो चीजें आती जाएंगी वीडियो पॉज करके उसे नोट करते जाना, ठीक है ना। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग nucleic acid. तो होता क्या है nucleic acid, इसके सबसे पहले डेफिनेशन को समझे हम लोग कि क्या है nucleic acid. तो nucleic acid कुछ नहीं है, जो हमारी बॉडी में rna और डीएनए होता है, इसी को ही हम लोग क्या बोलते हैं, nucleic acid बोलते हैं, ठीक है। क्या बोल रहा है, nucleic acid are naturally occurring, naturally occurring chemical compounds that serve as the primary information carrying molecule in cells. ये वो मॉलिक्यूल्स हैं जो इंफॉर्मेशन कैरी करते हैं ना, क्योंकि यही जो nucleic acid ही है, nucleic acid जो है डीएनए एंड rna है ना, यही हमारे पास क्या है, हमारा जेनेटिक मटेरियल भी है। ये क्या है हमारे पास, जेनेटिक मटेरियल भी है। तो यानी कि कहीं ना कहीं हम-, हमारी बॉडी की सारी इंफॉर्मेशन, हमारी बनावट, हम कैसे होंगे, काले गोरे लंबे मोटे नाटे कैसे होंगे, वो सारी इंफॉर्मेशन यहां छुपी हुई है। They play an especially important role in directing protein synthesis, है ना। ये बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं किसमें, प्रोटीन के सिंथेसिस में। पढ़ा होगा क्लास ट्वेल्थ का, थोड़ा सा याद होगा तो चीजें क्या होती हैं, डीएनए से क्या बनता है, rna बनता है, और डीएनए से क्या बनता है, डीएनए बनता है, और rna की हेल्प से क्या बनते हैं, प्रोटीन बनते हैं। याद आ रहा है कुछ? ठीक है, ये यहां के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, जस्ट थोड़ा थोड़ा रिवाइज कराता जा रहा हूं ताकि अगर बच्चों को थोड़ा पुराना याद हो तो लिंकअप होता चले। जैसे यहां पे बात आई कि डायरेक्ट, डायरेक्ट करते हैं प्रोटीन सिंथेसिस में, तो डीएनए से डीएनए बनता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, रेप्लिकेशन कहते हैं, ठीक है ना। डीएनए से rna बनता है तो ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं, याद आ रहा है, ठीक है ना। और rna से प्रोटीन बनता है तो ट्रांसलेशन कहते हैं, याद आ रही होंगी चीजें अब, ठीक है। तो बस वही है, तो यहां पे वही चीज डेफिनेशन में इस्तेमाल की हुई है कि इनके पास एक तो इंफॉर्मेशन कैरी करते हैं ये लोग, दूसरा प्रोटीन। अल्टीमेटली हमारी बॉडी में हर एक चीज क्या है, हार्मोन्स, हमारी एंटीबॉडीज, हमारी स्किन, हमारी मसल, सब किसकी बनी हुई है, प्रोटीन्स की बनी हुई है। और प्रोटीन बनने में कौन हेल्प कर रहा है, अल्टीमेटली कौन सी प्रोटीन बनेगी वो इंफॉर्मेशन कहां छुपी होती है, डीएनए में, ठीक है। और nucleic acid हमारे पास क्या है, दो टाइप के होते हैं, डीएनए और rna. अब the two main classes of nucleic acid, दो मेन क्लासेस कौन सी, डीऑक्सीराइबो nucleic acid, ठीक है, एंड राइबो nucleic acid. अब डीऑक्सीराइबो और राइबो nucleic acid का क्या खेल है अभी हम बात करेंगे, इन दोनों को अलग अलग लेके समझेंगे अभी। Nucleic acid were discovered in 1869 when 24 year old Swiss physician, ठीक है, जो एक फिजिशियन था Swiss, Friedrich Miescher, isolated a new compound from the nuclei of white blood cell. पहली बार nucleic acid कब डिस्कवर किए गए थे, 1969 में। किसके द्वारा किए गए थे, एक स्विस फिजिशियन था फ्रेडरिक मेशनर। अब जो ये हमारा डीएनए है, ये स्ट्रक्चर तुम लोगों ने पढ़ते चले आ रहे होगे बचपन से, ट्वेल्थ में बहुत ज्यादा पढ़ा होगा इसको। ये वाला पार्ट rna है, ये सिंगल स्ट्रैंड होती है, एक ही स्ट्रैंड, स्ट्रैंड, स्ट्रैंड समझते हो ना, this is the single strand. इसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्ट्रैंड मतलब एक तरह से धागा। इसमें एक ही होता है, इसमें डबल होते हैं, डबल स्ट्रैंड बोलते हैं, है ना, इसलिए लिखा होता है डबल स्ट्रैंड डीएनए लिखा होता है ना, डबल स्ट्रैंड डीएनए लिखा होता है। बीच में ये बेस पेयर होते हैं, ये न्यूक्लियोबेसेस होते हैं, इनको नाइट्रोजन बेसिस भी कहते हैं, न्यूक्लियोबेसिस कह लो या नाइट्रोजन बेसिस भी कहते हैं, ठीक है। इसके नाइट्रोजन बेसिस ये हैं, केवल अंतर किसका होता है, यूरेसिल का। यहां यूरेसिल पाया जाता है और यहां थायमिन, बाकी सीजीए, सीजीए कॉमन <coughs> होते हैं। अब इसको और डिटेल में लेते हैं अभी हम लोग, ठीक है ना। अब मैं क्या कह रहा हूं, ये स्ट्रक्चर ऑफ पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन है ना, पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन कह लो या structureofdna है, पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन कह लो या यही क्या है हमारा डीएनए है। इसी को हम लोग पहले खोलेंगे, ठीक है, और फिर जोड़ देंगे। उसी खोलने और जोड़ने में जो ये तीन हेडिंग थी अपनी, purine, pyrimidine, nucleoside, nucleotide, structureofdna, ये सब उसी में क्या हो जाएगा, कवर अप हो जाएगा। तो बहुत ध्यान से समझते हुए इसको देखना है हमें, आओ देखते हैं, ठीक है, स्टार्ट करें। तो हम लोग पहले अब क्या करते हैं, चलते हैं, चीजों को समझ लेते हैं कि चीज क्या आखिरकार। तो देखो क्या है हमारे पास, डीएनए, जैसे वो स्ट्रक्चर है, तो डीऑक्सीराइबो nucleic acid, या हम लोग क्या कह लें, rna कह लें, या हम लोग यहां सिंपल लिखते हैं कि अपना nucleic acid, क्या लिखें यहां पर, Nucleic acid. एक छोटा सा बेस तैयार कर दूं जिससे कि हम जब आगे पढ़ेंगे तो चीजें तुम्हें जल्दी जल्दी चीजें समझ में आएंगी। Nucleic acid के अंदर तीन चीजें पाई जाती हैं। क्या पाई जाती है? Nucleic acid हमारे पास क्या है? Nucleic acid ही क्या होता है? डीएनए होगा या फिर rna होगा। कब डीएनए होगा कब rna होगा सब डिस्कस हो जाएगा अभी। बिल्कुल अगर ये चीज जो समझा रहा हूं ये समझ लिया तो आगे जितना भी नोट्स में है सब मक्खन की तरह समझ में आ जाएगा। आओ देखते हैं। तो nucleic acid के तीन कंपोनेंट होते हैं। सबसे पहले होता है पेंटोज शुगर, ठीक है। अब क्योंकि Biochemistry है तो कहीं ना कहीं थोड़ा थोड़ा स्ट्रक्चर भी हमको इसके दिमाग में रखने पड़ेंगे। और दूसरा है हमारे पास नाइट्रोजन बेसिस, नाइट्रोजन बेसिस, और तीसरा आता है हमारे पास फॉस्फेट ग्रुप। तीन चीजों, जब तीनों चीजें मिल जाती हैं तब क्या बनता है? डीएनए बनता है। आओ देख लेते हैं फटाफट। पेंटोज शुगर की अगर मैं बात करूं तो पेंटोज शुगर दो टाइप के होते हैं हमारे पास। एक होता है डीऑक्सी राइबोज, एक होता है राइबोज शुगर। अगर मैं इनके स्ट्रक्चर की बात करूं कि क्या डिफरेंस है दोनों में, तो देखो डिफरेंस क्या है। राइबोज की बात करूं, राइबोज शुगर ये rna में पाया जाता है, ठीक है। ये राइबोज किसमें पाया जाएगा? rna में। डीऑक्सीराइबोज किसमें पाया जाएगा? डीएनए में, ठीक है ना। उम्मीद कर रहा हूं किनारे पे दिखाई पड़ रहा होगा ये तुम लोगों को, ठीक है। मैं इसको बीच में कर लेता हूं, सेंटर में आ जाएगा तो मैं भी सेंटर में आ जाऊंगा, ठीक है, ठीक है। अब देखो डीऑक्सीराइबोज हो गया। डीऑक्सीराइबोज का अगर मैं स्ट्रक्चर बनाऊं बेटा तो ये देखो ऐसा रहता है। तुम इसमें क्या करोगे, जैसे आसानी से याद रखने के लिए हम लोगों ने ग्लूकोज वाला चैप्टर पढ़ा हुआ है, कार्बोहाइड्रेट वाला, वहां पे डिस्कस किया हुआ है इसको कहीं ना कहीं, ठीक है। तुम लोग इसको ऐसे ऐसे याद रखोगे, अपना घर बना लोगे, एक घर बनाना आता है, है ना। अब घर बना लोगे, अच्छा राइबोज से स्टार्ट कर रहा था मैं ताकि डीऑक्सीराइबोज, चलो घर तो इसमें ही बनाना पड़ेगा हमें। डिफरेंस कहाँ आता है बताता हूं मैं। घर बना लोगे, घर की छत पे एक फुटबॉल रख दो, घर की जो छत है उस पे क्या रख दो, एक फुटबॉल, यानी कि ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल, ठीक है। बाद बाकी जहां जॉइंट होते हैं वहां पे क्या होते हैं, कार्बन होते हैं, तो पता ही है। जहां जहां जॉइंट होते हैं वहां वहां क्या होते हैं, कार्बन होते हैं, ये बात तो पता होगी। जहां जहां जॉइंट होते हैं वहां वहां क्या होते हैं, कार्बन होते हैं, ठीक है। तो मैं उसको अभी नहीं बना रहा, सीधा ऐसे लिख दे रहा हूं ताकि समझने में आसानी रहे। अब क्या करना है, कुछ नहीं, केवल क्या ध्यान रखना है, ऐसे कर लो, जहां जहां ये जॉइंट है वहां पे क्या कर दो, लाइनें जोड़ दो।
ठीक है, लाइनें जोड़ दी। अब क्योंकि देखो एक कार्बन होता है उसकी चार वैलेंसी होती है, एक कार्बन की कितनी होती है, चार वैलेंसी, तो ये वाला कार्बन इसकी एक दो तीन और चार, इसमें एक में क्या लगा दो ओ एच और एक एच, फिर से वही काम कर दो, एक में क्या लगा दो ओ एच और एक तरफ एच, फिर से एक तरफ क्या लगा दो ओ एच, एक में एच, यहां पे C H three O H, छह कार्बन होते हैं, ठीक है, एक तो कार्बन की नंबरिंग देख लो, इसको हम लोग वन डैश ही बोलते हैं, वन डैश, इसे हम टू डैश ही बोलते हैं, थ्री डैश ही बोल देते हैं, फोर डैश ही बोलते हैं, सॉरी पांच कार्बन होते हैं और ये फाइव डैश, छह नहीं मतलब छह एटम होते हैं एक ओ मिला करके, तो पांच कार्बन होते हैं, एक दो तीन चार पांच, और यही इनका नंबरिंग का सीक्वेंस होता है, ठीक है। अब देखो हमने एक तरह से यहाँ पे गौर से देखो, यहां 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 हर एक जॉइंट पे एक OH पक्का लगाया। अब सेम काम यहां करते हैं, ठीक है। राइबोज में क्या रहता है, राइबोज में क्या रहेगा, यहां पर यहां पर टू और थ्री दोनों पोजीशन पे एक O है, लेकिन यहां पर ऐसा नहीं होगा। यहां पर अगर मैं इसको ज्वाइंट करूं तो यहां पर क्या हो गया, OH और H, ये वाला पॉइंट इसका ना खाली रहता है, यानी कि यहां पर अगर मैं बात करूं तो ये खाली, यानी कि यहां पर भी H है और यहां पर भी H है, यहां पर O नहीं है, इसीलिए डीऑक्सी हो गया, ऑक्सी डी, एक ऑक्सीजन हट गया, इसीलिए इसको डीऑक्सी बोल दिया जाता है। यहां पर OH रहेगा ही रहेगा, ठीक है, और ये सी एच थ्री और OH, बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो ये डीऑक्सीराइबोज और राइबोज में डिफरेंस क्लियर हो गया, ग्लूकोज वाले चैप्टर में भी हम लोगों ने इसको पढ़ रखा है कहीं ना कहीं, ठीक है ना। तो अगेन इसके अगर मैं सीक्वेंसिंग कर दूं तो one two three four and five, या one dash two dash three dash four dash और फाइव डैश। क्लियर है बातें। कुछ बुक में डैश करके बोलते हैं, डैश करके काफी पॉपुलर है, या one two three four five करके हम इसकी नंबरिंग कर सकते हैं। तो nucleic acid यानी कि डीएनए और rna का अगर स्ट्रक्चर आ जाएगा, जैसे लास्ट में पढ़ेंगे स्ट्रक्चर, तो उसमें सारी बातें करनी है। इसके तीन कंपोनेंट कौन कौन से हैं, तो तीन चीजों से मिलकर बना होता है। एक होता है पेंटोज शुगर, अगर हम rna की बात करेंगे तो उसमें राइबोज शुगर होगा, डीएनए की बात करेंगे तो उसमें डीऑक्सीराइबोज शुगर होगा। नाइट्रोजन बेसिस की अगर मैं बात करूं बेटा, तो बात को समझते हैं हम लोग। नाइट्रोजन बेस, ठीक है, ये दो टाइप के होते हैं हमारे पास, एक होता है purines और एक होते हैं pyrimidines, ठीक है, यही हमारी हेडिंग है, purines और पायरिमाइडिन बेसिस, ठीक है ना, purines और पायरिमाइडिन बेसिस। तो डिफरेंस क्या है, प्यूरिन में क्या होगा हमारे पास, ये दो रिंग होती है इसके अंदर, कितनी रिंग होती है? दो रिंग पाई जाती है। और पायरिमाइडिन्स में केवल एक सिंगल रिंग होती है और हेटेरोन्यूक्लियर होते हैं, नाइट्रोजन बेसिस है तो कहीं ना कहीं एक नाइट्रोजन, एक या एक से ज्यादा नाइट्रोजन तुम्हें लगे हुए मिल जाएंगे। purines में दो रिंग होती है, इसके अंदर सिंगल रिंग होती है। अभी देखेंगे स्ट्रक्चर सब कुछ हम अंदर, ठीक है ना, बात कर लेते हैं अभी पहले। तो purines में हमारे पास क्या है? एडेनाइन, इसमें दो पाए जाते हैं हमारे पास, एक होता है एडेनाइन और एक होता है गुआनाइन, ठीक है ना, दो होते हैं ये। और पायरिमाइडिन की बात करूं मैं यहां पर, तो यहां पर क्या है? साइटोसिन, थाइमीन और यूरासिल, ठीक है ना। तो केवल क्या यहां पे ध्यान देना हमको, तो यहां पे डायग्राम में भी मेंशन किया है, मैं दिखाऊंगा डायग्राम में अभी। एडेनिन, गुआनिन और साइटोसिन ये दोनों में कॉमन है, rna में और डीएनए में। केवल जो थाइमीन है ये पाया जाता है किसमें? डीएनए में, डीएनए ओनली। और यूरासिल कहां मिलेगा हमें? थाइमीन की जगह पे यूरासिल रहता है rna में। बात समझ में आ रही है? तो ये तुम्हारा वन मार्क्स क्वेश्चन एक यहां से क्रिएट हुआ कि नाइट्रोजन बेसिस में कौन से ऐसे बेस हैं जो केवल rna में पाया जाता है, कौन सा ऐसा बेस है जो केवल डीएनए में पाया जाता है। बात समझ में आ रही है? तो दो बेसेस हैं, इनके रिंग के स्ट्रक्चर है, सभी बात करेंगे हम लोग, एडेनिन, गुआनिन और, आ, साइटोसिन, थाइमिन, यूरासिल, ठीक है। तो तीन चीजें जिनसे मिलकर, अ, nucleic acid बने होते हैं, पेंटोज शुगर, नाइट्रोजन बेसिस और फॉस्फेट ग्रुप। अब जो फॉस्फेट ग्रुप होता है, इसको मैं बाद में जब हम लोग पढ़ेंगे, अ, इसी में आगे तो और थोड़ा डिटेलिंग कर दूंगा। एक्चुअली होता क्या है, लास्ट में फॉस्फेट ग्रुप हमारे पास ये बच जाता है PO four to minus, खोल सकते हैं इसको हम लोग, डबल बॉन्ड ओ, ठीक है, और ओ माइनस और ओ माइनस, इस तरीके से, ठीक है ना। एक्चुअली होता क्या है, फॉस्फोरिक एसिड होता है। क्या होता है? Phosphoric acid, H three P O four होता है। तो तीन जो एच होते हैं वो एक्चुअली क्या होते हैं, हट जाते हैं यहां से, तो पी ओ फोर हमारे पास रह जाता है, <coughs> पी ओ फोर और टू माइनस। तो ये फॉस्फेट ग्रुप हमको ऐसे याद रखना है केवल, <coughs> बाद में अभी इसका बता दूंगा किस तरह से क्या रहेगा। तो अब अगर ये ही चीजें आपस में धीरे धीरे क्या होती हैं, जुड़ती हैं, आपस में धीरे धीरे क्या होती हैं, जुड़ती हैं। ये बताओ फटाफट, फटाफट बताओ मेरे को, क्या ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ कि एक nucleic acid, यानी कि अगर तुम एक डीएनए को ले लोगे, इस वाले डीएनए को तोड़ोगे बिल्कुल, तो सबसे लोएस्ट लेवल पे जो सबसे एकदम सब टूट टूट के अलग हो जाएंगे, तीन केमिकल मिलते हैं हमको, एक पेंटोज शुगर मिलेगा, एक नाइट्रोजन बेस मिलेगा और एक फॉस्फेट ग्रुप मिलेगा, ठीक है। ये हमने इसको तोड़ दिया। अभी हम देखेंगे जब हम इसको जोड़ेंगे तो किस तरीके से हमारा डीएनए बनके तैयार होता है, ठीक है। इसके बाद केवल हमको क्या रहेगा, जो मैंने नोट्स तैयार किए हैं उसको केवल रीड करता जाऊंगा, बताता जाऊंगा मैं। क्लियर है? यहां पे चाहो तो इनके फटाफट तुम लोग स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हो साथ साथ में, या एक कॉपी ले लो साथ साथ में बनाते चलो, क्योंकि हम जैसे जैसे आगे बढ़ते चलेंगे तो ये चीज क्या हो जाएगी, पीछे होते चली जाएगी, तो बार बार मेरे को बैक आना पड़ेगा। चलो खैर कोई बात नहीं, वो हम देख लेंगे लेक्चर के बीच में। अब देखो क्या होता है, डेफिनेशन क्लियर होगी, प्यूरिन pyrimidines क्लियर हो गए। बात कर लेते हैं nucleoside और न्यूक्लियोटाइड की। हाँ, कुछ बच्चे कह रहे होंगे खत्म हो गया ये, यस खत्म हो गया ये चैप्टर, इसमें समझना ज्यादा है, कॉन्सेप्ट ज्यादा क्लियर करने हैं, ठीक है। अब देखो nucleoside और न्यूक्लियोटाइड क्या होता है। जब डीएनए बनने की बारी आती है तो शुरुआत में सबसे पहले फॉर्मेशन ऑफ डीएनए, जब डीएनए फॉर्म करता है तो सबसे पहले, सबसे पहले क्या आएगा, पेंटोज शुगर, ठीक है। सबसे पहले कौन आएंगे, पेंटोज शुगर। ये आकर के जुड़ जाता है किसी एक नाइट्रोजन बेस से। किससे जुड़ जाएगा ये, नाइट्रोजन बेस। जब ये दोनों मिल जाते हैं, अब जो स्ट्रक्चर बनता है वो कहलाता है nucleoside, ठीक है ना। अब देखो जैसे कि यहां पर क्या है, तो अब क्वेश्चन आता है कंपोनेंट ऑफ nucleoside. तो nucleoside का कंपोनेंट क्या क्या हो गया, nucleoside कंपोनेंट हो गया नाइट्रोजन बेस और पेंटोज शुगर, ये nucleoside के कंपोनेंट हो गए, ठीक है। अच्छा, जब एडेनाइन जुड़ेगा तो उसका नाम अलग होता है, ठीक है, और जब ग्वानिन जुड़ेगा ग्वानोसाइड बोलते हैं उसको हम लोग। तो अभी हम देखेंगे उसके नेमिंग सब सीखेंगे। तो nucleoside के कंपोनेंट कौन हो गए, नाइट्रोजन बेस और पेंटोज शुगर, क्लियर है। अब देखो थोड़ा सा अगर मैं यहां हिंट दे दूं तो होता क्या है एक्चुअली, स्ट्रक्चर को थोड़ा समझते हुए चलते हैं। यहां पर जो मेरे पास OH था, ठीक है ना, बाद बाकी तो पूरा अपना C S three O H O H, मैंने डीऑक्सीराइबो डीएनए का ले लिया, ठीक है, फॉर्मेशन डीएनए करवा रहा हूं मैं, प्लस एक नाइट्रोजन बेस। नाइट्रोजन बेस का अगर तुम लोग स्ट्रक्चर देखोगे तो बेटा ये देखो नाइट्रोजन बेस का स्ट्रक्चर, जैसे एडेनाइन है, ये देख रहे हो यहाँ पर एन एन एन। अभी और थोड़ा बड़ा स्ट्रक्चर देखेंगे तो इस एन का जो ये एच होता है, इस एन का जो ये एच होता है, ये आकर के, ठीक है, ये जो यहां पर इस एन का जो एच होता है और यहां पर ये एन है और ये पूरा क्या है मेरे पास स्ट्रक्चर, ठीक है। मैं पूरा बस समझाने के लिए बस बना दे रहा हूं इसको इस तरीके से, और यहां पर तुम लोग इसको, ठीक है, तो ये H और ये OH मिल करके क्या बना लेते हैं, वाटर मॉलिक्यूल बना लेते हैं। तो अब उसके बाद मैं डायरेक्ट अब इसको मैं क्या मेंशन करूंगा, नाइट्रोजन बेस मेंशन कर दूंगा, पूरा स्ट्रक्चर नहीं बनाया मैंने यहां पर, ठीक है। तो अब यहां पर क्या हो जाएगा, ये स्ट्रक्चर कुछ ऐसा बन जाएगा समझने के लिए। यहां पर क्या लग गया, एक नाइट्रोजन बेस, क्या लग गया, नाइट्रोजन बेस, ठीक है। बाद बाकी पूरा स्ट्रक्चर सेम रहता है, समझते जाना।
नाइट्रोजन बेस लग गया। नाइट्रोजन बेस जब पेंटोज शुगर से जुड़ जाता है तो ये जो स्ट्रक्चर कहलाता है, ये क्या कहलाता है? nucleoside. कभी अगर नाइट्रोजन बेस का स्ट्रक्चर भूल जाओ, ठीक है, इतने सारे स्ट्रक्चर है, मान लो कोई बाय the way भूल जाते हो, तो अगर इस तरह का भी स्ट्रक्चर बना देते हो तो एक या दो नंबर का क्वेश्चन है तो टीचर उसमें एक नंबर दे देगा, ठीक है। ये क्या बन गया हमारे पास? nucleoside बन गया। क्या बन गया ये? nucleoside. नाइट्रोजन बेस जैसे जुड़ा पेंटोज शुगर में, क्लियर है। पेंटोज क्यों बोला गया? क्योंकि इसके अंदर पाँच कार्बन होते हैं तो पेंटोज शुगर बोला जाता है। ये बात क्लियर हो गई, ठीक है। अच्छा, अब जब हम आगे मेंशन करेंगे तो नाइट्रोजन बेस यहाँ पे कुछ भी हो सकता है। जैसे मान लो आगे और इसको जब समझाने की बात करूँगा मैं, तो यहाँ पर अब मान लो एडेनाइन है तो नाइट्रोजन बेस एडेनाइन ऐसा शो कर देंगे समझाने के लिए जब आगे हम बात करेंगे, ठीक है। तो एडेनाइन जुड़ा हुआ है, थायमिन जुड़ा हुआ है, इस टाइप से हम बात कर लेंगे। ओके, अब आगे आते हैं, nucleoside क्लियर हो गया, ठीक है, सिलेबस सामने रखा हुआ है, nucleoside क्लियर हुआ, उसके कंपोनेंट क्लियर हुआ है, उसके एग्जांपल से बात कर लेंगे हम जैसे अब आप थ्योरी पढ़ेंगे, ठीक। अब बात करते हैं, आ, ये स्टेप वन हो गया डीएनए का जब फॉर्मेशन कर रहे हैं हम लोग, उसमें कहीं ना कहीं ये क्या हो गया हमारे पास, स्टेप वन हो गया, क्लियर है। अब चलते हैं अपने स्टेप टू की तरफ। समझते जाना बेटा, इसके बाद सिर्फ थ्योरी है, फिर सीधा थ्योरी समझाता चलूँगा, स्ट्रक्चर उसके अंदर रहेंगे सारे, वो समझते चलना। स्टेप टू की बात करें अगर हम लोग, तो यहां पर क्या होता है, अब जो nucleoside होता है इसके साथ एक ग्रुप क्या बच गया हमारा, तीन कंपोनेंट होते हैं, ठीक है, पेंटोज शुगर नाइट्रोजन बेस, ये दोनों जुड़ गए। अब क्या बचा, फॉस्फेट ग्रुप बचा। अब यहां पर आकर के हमारे पास कौन जुड़ेगा इस nucleoside के साथ, फॉस्फेट ग्रुप। कौन जुड़ा, फॉस्फेट ग्रुप। और यहां पर जो स्ट्रक्चर बनकर तैयार होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, nucleotides. क्या कहते हैं इसको हम लोग, nucleotide. तो ये थोड़ा स्ट्रक्चर देख लें इसका हम लोग। ओके, यहां क्या लग चुका है हमारे पास, नाइट्रोजन बेस लग चुका है, ठीक है, और ये क्या है, C H three O H, और यहाँ पे क्या है, ओ एच। ये जो फॉस्फेट ग्रुप है बेटा वो इस फाइव डैश वाले कार्बन पे आ गया, यानी कि फॉस्फेट ग्रुप जो है, मैं यहाँ पे एक और चीज मेंशन कर दूं मैं, नाइट्रोजन बेस जो है, ताकि क्लियर कट चीजें ना आए, ये नाइट्रोजन बेस जो है ये वन डैश कार्बन पे, वन डैश कार्बन पे अटैच हुआ जाकर के, ठीक है ना, और जो अपना फॉस्फेट ग्रुप है ये फाइव डैश कार्बन पे, किस पे जाकर अटैच होगा, फाइव डैश कार्बन का जो OH होता है उसको जाकर के, क्योंकि जैसे मैंने बताया एक्चुअल में होता क्या है, ये फॉस्फोरिक एसिड होता है, इस फॉस्फोरिक एसिड का H, ठीक है, इस फॉस्फोरिक एसिड का H और इसका OH मिलकर के क्या बना लेते हैं, वाटर मॉलिक्यूल, और बाहर निकल जाते हैं, प्लस PO four two minus, तो यहाँ पर ये स्ट्रक्चर बन के आता है मेरे पास, ठीक है, सी एच थ्री और यहाँ लगा दूंगा मैं P O four two minus, बाद बाकी यहाँ मेरा जुड़ा हुआ है नाइट्रोजन बेस और ये मेरा लगा हुआ है व्हाट, एक ओ एच। ये स्ट्रक्चर क्या बन गया, न्यूक्लियोटाइड। ये स्ट्रक्चर क्या बना, न्यूक्लियोटाइड बन गया। क्लियर है बात, ये बात समझ में आ रही है। ये स्ट्रक्चर मेरे पास क्या बन गया, न्यूक्लियोटाइड बन गया, ठीक है। अब यही न्यूक्लियोटाइड क्या होगा, बारी बारी से हमारे पास जो डीएनए होता है, ठीक है, जो हमारा डीएनए होता है, जो हमारा डीएनए होता है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, पॉलीन्यूक्लियोटाइड कहते हैं। क्या कहते हैं, पॉलीन्यूक्लियोटाइड, यानी कि यही न्यूक्लियोटाइड। जैसे कि कार्बोहाइड्रेट के मोनोमर कौन, कमेंट करो फटाफट, कार्बोहाइड्रेट के मोनोमर, प्रोटीन के मोनोमर्स, मोनोमर्स होते हैं ना, ये पॉलीमर्स हैं। तो DNA is a polymer, polynucleotide, इसका मोनोमर कौन है, ये न्यूक्लियोटाइड। अब होगा क्या, इस न्यूक्लियोटाइड की बात कर लूं मैं अगर, तो एक न्यूक्लियोटाइड यहां आ जाएगा, इसके नीचे एक न्यूक्लियोटाइड आ जाएगा, इसके नीचे एक न्यूक्लियोटाइड आ जाएगा, ठीक है। और यहां पर क्या लगे हुए हैं, नाइट्रोजन बेसेस। क्या लगे हुए हैं, नाइट्रोजन बेसेस। तो नाइट्रोजन मान लो एडेनिन लगा हुआ है, गुआनिन लगा हुआ है, साइटोसिन लगा हुआ है। फिर पलट कर एक और चेन लगती है, ए के बाजू में लगती है कौन, थायमिन। जी के गुआनिन के बाजू में कौन लगता है, साइटोसिन। सी के बाजू में कौन लगेगा, गुआनिन। एक चेन इस तरह से बन जाती है ये, ठीक है। और ये मेरे पास, ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब इसका स्ट्रक्चर दिखाऊंगा पूरा मैं। तो ये इसका क्या बन गया, साइड चेन, और ये बीच में इस तरह से दो स्ट्रैंड, ये दो स्ट्रैंड और ये बीच की, है ना, दो स्ट्रैंड ये हो गए और ये बीच वाला मटेरियल हो गया, ठीक है। यही बस स्ट्रक्चर है हमारे पास जो हम लोग यहाँ देख रहे हैं। अब इसको पूरा डिटेल में देखते हैं हम लोग बारी बारी से, ठीक है। ये दो स्ट्रैंड बन गई और ये बीच का बन गया, तो बन गया हमारे पास क्या, nucleoside. न्यूक्लियोटाइड क्या होता है, कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ, ठीक है। डीएनए, जो डीएनए बना हमारा, डीएनए या पॉलीन्यूक्लियोटाइड बना, वो कहीं ना कहीं हमको एक बात समझ में आती है। तो structureofdna में सब कुछ है, प्यूरिन, pyrimidine, nucleoside, न्यूक्लियोटाइड, ठीक है ना, सारी चीजें हैं। अब जो structureofdna है किस तरह से रहता है हमारी बॉडी में, सबसे पहले वाटसन और क्रिक ने दिया था, इसके मॉडल को भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो कहीं ना कहीं बस यही है इसकी समरी। अगर ये कॉन्सेप्ट दिमाग में सेट हो गया फिर समझ लो कुछ भी नहीं है इसके अंदर, ठीक है। फिर से मैं रिवाइज करा दूं, nucleic acid तीन चीजों से मिलकर बना होता है, पेंटोज शुगर, नाइट्रोजन बेस और फॉस्फेट ग्रुप, ठीक है। जब पेंटोज शुगर और नाइट्रोजन मिलते हैं तो nucleoside बनता है, यहीं से हमारा डीएनए का फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाता है। और जब nucleoside और फॉस्फेट ग्रुप जुड़ते हैं तो न्यूक्लियोटाइड बनता है, और यही न्यूक्लियोटाइड जब रिपीट होकर के वापस आपस में जुड़ते रहते हैं तो हमारा डीएनए बनके तैयार हो जाता है। क्लियर है, यहां तक बात क्लियर है, ठीक है। जरा सा भी कंफ्यूजन हो वीडियो को पॉज कर लो, फटाक से बैक जा करके रिवाइज कर लो, ठीक है।
पक्का? चलें आगे, अब चलते हैं अपने नोट्स की तरफ। ओके, आ जाओ। ठीक है, अब ये उम्मीद कर रहा हूं, अब ये देखो वही सारी बातें जो मैंने डिस्कस करी हैं, जो मैं बता रहा था कि ये हमारा क्या है, rna है। rna में क्या रहेगा, केवल यूरेसिल होता है जो ये rna पाया जाता है। ये क्या है, nitrogen bases, these are nitrogen bases. ये डीएनए के नाइट्रोजन बेसिस हैं। अब तुमसे क्वेश्चन आ सकता है, बताओ एडेनाइन प्यूरिन है कि पायरिमाइडिन है, वन मार्क्स क्वेश्चन। बताओ यूरेसिल प्यूरिन है कि पायरिमाइडिन है, वन मार्क्स क्वेश्चन। बताओ ग्वानिन प्यूरिन है कि पायरिमाइडिन है, वन मार्क्स क्वेश्चन। इस तरीके से आ सकते हैं, ठीक है ना। तो याद रखेंगे इसको। याद रखने का तरीका क्या है, ठीक है, जैसे कि जो अपने वो हैं, जो अपने purines थे, ठीक है, purines में क्या है, तो यहाँ पे <coughs> जैसे अपना अपना इसको याद रखने का तरीका कर सकते हो। अब ये भी क्या है, पी सी, यहाँ पे क्या है, पबजी है ना, पबजी जानते हो, तो प्यूरिन में बी की जगह ए कर देंगे तो पबजी हो गया अपना। ये बात समझ में आ रहा है, या इसको ऐसे कर लेंगे पबजी, ठीक है, या इसको ऐसा कर लेंगे हम लोग पब पी यू बी और जी। तो प्यूरिन में बी से पहले क्या आता है, ए आता है, तो इस तरह से याद हो जाएगा purines के अंदर हमारे एडेनिन और ग्वानिन को। तो ये खुद को करना है बेटा ये, ठीक है ना, जैसे मर्जी याद करना चाहो। अब आगे आते हैं, क्या कह रहा है, ऑन कंप्लीट हाइड्रोलिसिस। हाइड्रोलिसिस मतलब अगर मैं पूरा का पूरा ब्रेक कर दूं, हाइड्रोलाइज कर दूं डीएनए को या rna को, तो वो यील्ड करेगा। क्या यील्ड करेगा, एक पेंटोज शुगर निकलेगा, देखा भी हमने, एक फॉस्फोरिक एसिड निकलेगा, H three P O four निकलेगा, पेंटोज शुगर निकलेगा, ठीक है। इसके अंदर डीऑक्सीराइबोज, डीऑक्सीराइबोज या राइबोज शुगर हो सकता है, ठीक है ना। और nitrogen containing heterocyclic compound, heterocyclic क्यों बोला, क्योंकि उसके अंदर कार्बन और नाइट्रोजन दोनों हैं, जिसको हम लोग बेसिस कहते हैं या नाइट्रोजन बेसिस बोल देते हैं। तो ये तीन चीजें निकलती हैं, इन्हीं तीन चीजों से मिलकर के हमारा डीएनए बना होता है। क्लियर है? तो अब बात कर लें पेंटोज शुगर की। तो पेंटोज शुगर देखो कुछ इस टाइप से है हमारे पास। इन डीएनए मॉलिक्यूल, डीएनए के मॉलिक्यूल की अगर हम बात करें तो the sugar moiety is beta D two deoxyribose. Beta है ना, हम लोगों ने उसमें बात करी थी जब हम लोग कार्बोहाइड्रेट पढ़ रहे थे, तो अल्फा बीटा की सारी बातें करी थी हम लोगों ने। तो यहाँ पे डिटेल नहीं जाएंगे, केवल नाम याद रखना है। उसका एग्जैक्ट नाम क्या है, beta D two deoxy, two पर ये डीऑक्सी हो गया है ना, ये राइबोज है वन टू, टू पर ओ हट गया है, तो इसीलिए क्या हो गया, टू पर ये डीऑक्सी राइबोज हो गया है, टू पर डीऑक्सी हो गया, ऑक्सीजन हट गया है। Whereas in RNA molecule it is beta D ribose. RNA में क्या है ये, बीटा डी राइबोज है ये। क्लियर है ये स्ट्रक्चर, यही मैं बना रहा था पीछे, मैं पूरा घर बना दे रहा था, इन्होंने थोड़ा तिरछा कर दिया, ठीक है ना। घर बनाना थोड़ा सा आसान रहता है, ठीक है, मर्जी है।
ऐसे कर लो, ठीक है। घर बनाने से थोड़ा सा क्या हमको आसानी रहती है कि घर हम लोग बचपन से बनाते हुए आ रहे हैं, ठीक है। क्लियर होगी ये बात। पेंटोज शुगर उनके नाम यहाँ पे मेंशन कर दिया मैंने। अब देखो अगर दिमाग में तुम्हारे थीम सेट होगी ना कि पेंटोज शुगर, नाइट्रोजन बेस और फॉस्फेट ग्रुप, इन तीन से मिलकर बनता है, तो अब जहाँ मैं जिस हेडिंग की बात करूँगा पिक्चर तुम्हारे दिमाग में तुरंत आ जाएगी। इसीलिए पहले मैंने उसकी वो थीम क्लियर करी तुमको। आगे आते हैं, देन फॉस्फोरिक एसिड। अब देखो यहाँ पे फॉस्फोरिक एसिड का खेल बताऊँ मैं, एक्चुअली होता क्या है, जिस समय डीएनए बन रहा होता है उस समय हमें एनर्जी की जरूरत होती है। किसकी जरूरत होती है? एनर्जी की। तो एक्चुअल में जो फॉस्फोरिक एसिड होता है वो एटीपी की फॉर्म में आता है, एक, दो और तीन, ठीक है ना। और इसमें से ये दो हट जाते हैं, यूटिलाइज हो जाते हैं, <coughs> केवल एक फॉस्फेट बचता है जिसे हम लोग एडेनाइन मोनोफॉस्फेट भी कह देते हैं। कई बार क्या कहते हैं? एडेनाइन मोनोफॉस्फेट। इसको और तोड़ देते हैं तो ये फॉस्फोरिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। प्रोसेस में इस तरह से एटीपी आके जुड़ता है इससे, जिस समय डीएनए की प्रोसेस हो रही होती है उस समय एटीपी की फॉर्म में फॉस्फोरिक एसिड आकर के एक्चुअली जुड़ता है, ठीक है। एटीपी की फॉर्म में मेरा फॉस्फोरिक एसिड आकर के जुड़ता है क्योंकि वहाँ पे बनते वक्त हमें एनर्जी की भी जरूरत होती है। क्लियर है? तो देखो वही वाला स्ट्रक्चर है यहाँ पे, ओ ये क्या है बताओ, किसका स्ट्रक्चर है ये बताओ फटाफट। दोनों तरफ ओ लगा हुआ है तो राइबोज, यहाँ एडेनाइन लग गया नाइट्रोजन बेस, ये नाइट्रोजन बेस, ठीक है, ये पेंटोज शुगर, और साथ साथ में बना बता रहा है इस तरह से, पहले एक हटा फिर दूसरा हटा फिर ये रह गया। अब ये क्या बन गया मेरे पास? न्यूक्लियोटाइड। क्या बन गया ये? न्यूक्लियोटाइड। अब कैसे पहचानेंगे कि न्यूक्लियोटाइड ये rna का है या डीएनए का है, वो अभी हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। फॉस्फोरिक एसिड क्लियर हो गया। नाउ नाइट्रोजन बेसेस यानी कि purines एंड pyrimidines, ये अपना सिलेबस में मेंशन हो रखा है कि इस पे ज्यादा फोकस करना है, ठीक है, ये अपना सिलेबस में मेंशन लिखा हुआ। तो there are two types of nitrogen bases, purines adenine और गुआनिन है ना, पबजी जो बताया मैंने अभी, और पायरिमाइडिन, साइटोसिन, यूरेसिल और थायमिन। फटाफट बताओ यूरेसिल और थायमिन में से कौन सा rna में कौन सा डीएनए में, बताओ फटाफट, बताओ फटाफट, कमेंट करो, मैंने बताया था, कमेंट करो, मैं बता चुका हूँ अभी, ठीक है ना। आगे आते हैं, साइटोसिन इज, देखो यहाँ लिखा भी हुआ है <laughs> cytosine is common to both DNA and RNA. जो साइटोसिन है, पायरिमाइडिन की बात करें तो क्वेश्चन क्या आएगा बताओ, पायरिमाइडिन में ऐसा कौन सा बेस है जो दोनों में कॉमन है? तो साइटोसिन दोनों में कॉमन है, डीएनए में rna में, but uracil is present in RNA at the place of thymine, ठीक है ना। DNA and RNA, but uracil present in RNA, uracil मौजूद होता है rna में थायमिन की जगह पे, जहाँ जहाँ थायमिन होता है वहाँ वहाँ पे क्या लग जाता है, यूरेसिल लग जाता है। आगे आए, डीएनए कंटेन फोर बेसेस, डीएनए के पास चार बेसेस होते हैं, विच एडेनिन और गुआनिन मैंने बताया था, उसमें यूरेसिल नहीं पाया जाता, और साइटोसिन और थायमिन। rna के पास भी चार होते हैं, first three bases are same, A G C, A G C याद कर लोगे, बचा क्या, टी और यू।
है ना। एजीसी सेम है तो अपना कुछ कोड वर्ड बना लोगे, एजीसी दोनों में सेम है, एजीसी दोनों में सेम है, यही तुम्हारे यहाँ पे इस चैप्टर से वन मार्क्स क्वेश्चन काफी सारे बन जाते हैं। एजीसी दोनों में सेम है, टी और यू में अंतर है, ठीक है, यू वाला लास्ट में तो rna को लास्ट में कर दोगे, ठीक है, इस तरीके से। <coughs> Okay, first three bases are same as in DNA but the fourth one is uracil, जो कि अलग होता है। अब मैंने जैसे बताया था कि जो मेरे पास पायरिमाइडिन्स हैं, मेरे पास जो है पायरिमाइडिन्स वो कैसे होते हैं, डबल रिंग होते हैं, एक और दो, सब में दो दो रिंग हो रखी है, ठीक है। बट जो मेरे पास सॉरी ये purines हैं, ये क्या है, purines हैं। जो pyrimidines हैं उनमें सिंगल सिंगल रिंग है, उनके अंदर सिंगल सिंगल रिंग है। और हेटेरोसाइक्लिक एन और सी दो तरह के कंपाउंड लगे हुए हैं चेन के अंदर, रिंग के अंदर, इसीलिए इनको हम लोग क्या बोलते हैं, हेटेरोसाइक्लिक। ये सब पढ़ चुके हैं हम लोग, हेटेरोसाइक्लिक, है ना। हेटेरोसाइक्लिक कंपाउंड का मतलब तो जानते ही हो, आईबीएसएम सीखा था फर्स्ट ईयर में। तो बात समझ में आई। तो ये स्ट्रक्चर कोशिश करना याद कर लो, क्योंकि Biochemistry है, स्ट्रक्चर आने की संभावना रहती है, तो ये स्ट्रक्चर तुम लोगों को थोड़ा सा याद कर लोगे तो बेटर रहेगा, ठीक है। अब देखो ये वाला एच होता है, ये वाला एच, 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 जो जाकर के पेंटोज शुगर से मर्ज करेगा nucleoside बनाते वक्त। nucleoside याद आया? nucleoside याद आया? ओके, आगे आते हैं। अब देखो वो तीन चीजें मैंने क्लियर करी तोड़ तोड़ के, उनका स्ट्रक्चर क्या लिखना, उसके अंदर सारी बातें। अब हम लोग क्या करेंगे, फॉर्मेशन ऑफ, uh, डीएनए और उसके अंदर कुछ और बातें, जैसे कि हमारा नाइट्रोजन बेस के अंदर purine और पायरिमाइडिन क्लियर हो गया। अब हम लोग बात कर लेते हैं किसकी, nucleoside और nucleotide, ये भी अपने कोर्स में मौजूद है, और इनके कंपोनेंट, यानी कि जब डीएनए का फॉर्मेशन होगा तो सबसे पहले क्या बनेगा, nucleoside बनता है। मैंने बताया था किससे बनता है, पेंटोज शुगर और नाइट्रोजन बेसिस से। तो वो जो मैंने वहां लिखाया था वो चाहो तो इसके नीचे यहां पर डायग्राम बना करके रिप्रेजेंट कर सकते हो। क्या बन जाता है, nucleoside, यानी कि कंपोनेंट ऑफ nucleoside में कौन कौन आ गए, नाइट्रोजन बेस और पेंटोज शुगर। फिर मेंशन कर दोगे कि nucleoside अगर डीएनए का है तो उसके अंदर चार नाइट्रोजन बेस कौन कौन से हो सकते हैं, ठीक है। nucleoside अगर rna का है तो उसके अंदर नाइट्रोजन बेस कौन कौन से होंगे, ये सब चीजें मेंशन कर दोगे, क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो जाता है। आगे आते हैं, क्या रहा है, अब देखो यहां पर वही सारी कहानी है। ये बताओ किसका स्ट्रक्चर है, फटाफट कमेंट, फटाफट बताओ किसका स्ट्रक्चर है, किसका है ये, डीएनए का, क्योंकि यहां पर ये खाली है। अब देखो ये वाला एन है ना, एडेनाइन, ए एडेनाइन आगे जुड़ा हुआ है यहां पर, ये वाले एच का, ये वाला इसका एच और यहां पर जो ओ एच था, यहां पर ओ एच था और इस वाले के साथ एच था, ये मिलकर के वाटर मॉलिक्यूल निकल करके बाहर हो गए और ये आपस में जुड़ गए। क्लियर है? तो मैंने एक दिखा दिया। इस तरीके से तुम जब अगर स्ट्रक्चर आता है, जैसे बताता हूं सपोज, समझना बात को, आ, आ जाओ। और nitrogen base is linked to the OH at one dash C, one dash बताया था मैंने, ये वन डैश होता है, ठीक है। जो नाइट्रोजन बेस होता है वन डैश सी पेंटोज शुगर में जुड़ जाता है थ्रू एन ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज। यहां पर जो ये लिंकेज है, ये जो बॉन्ड बना है, ये, ये जो बॉन्ड बना है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, एन ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज कहते हैं। <coughs> बात समझ में आई? अब आगे आते हैं एन ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज, ठीक है, टू फॉर्म आ nucleoside. क्या बन जाता है? Nucleoside सच एज, nucleoside कौन सा बनेगा? या तो एडिनोसाइन बनेगा या डीऑक्सी एडिनोसाइन। देखो यहां क्लियर स्पष्ट हो गया। अगर ये एडिनोसाइन बना हुआ है, ठीक है, अब बताओ इसका नाम क्या होगा? एडिनोसाइन होगा या डीऑक्सी एडिनोसाइन होगा? क्योंकि ये डीऑक्सीराइबोज शुगर है। कौन सी शुगर जुड़ी हुई है ये? डीऑक्सीराइबोज। <coughs> सॉरी, क्या मेरी बात समझ में आ रही है? ये क्या है यहां पर? डीऑक्सीराइबोज। क्लियर है? अगर डीऑक्सीराइबोज और राइबोज शुगर में दिक्कत आ रही है तो फटाफट बैक करके चीजों को तुरंत रिकैप करो, ठीक है ना, अदरवाइज दिक्कत आने वाली है। ठीक है, तो ये क्या है? डीऑक्सीराइबोज शुगर है। तो डीऑक्सीराइबोज शुगर होने की वजह से ये जो पूरा nucleoside बना, इस nucleoside का नाम क्या हो गया? डीऑक्सी एडिनोसाइन। यहीं पे अगर मैं क्या कर दूं, एक OH लगा दूं, अब ये क्या हो गया? केवल एडिनोसाइन, यानी कि एक स्पष्ट हो गया एडिनोसाइन के अंदर राइबोज शुगर है, ठीक है, और डीऑक्सी एडिनोसाइन के अंदर हमारे पास डीऑक्सीराइबोज शुगर होती है। तो क्लियर कट स्पष्ट होता है कि कौन सा nucleoside है, किसका, rna का या डीएनए का। ये बात हमको क्लियर कट पता चल जाती है <coughs> नाम से। क्लियर है बात? अब देखो, इसलिए मैंने यहां पे चीजें मेंशन कर दी है। In DNA deoxy adenosine equal to adenine plus deoxyribose sugar, ठीक है। तो कैसे पहचानोगे नाम से, उसको यहां मैंने क्लियर कट मेंशन किया हुआ है। ये इसके एग्जाम्पल में भी आ जाएगा। जो है ना हमारे पास क्या था, एक चीज थी हमारे पास कि component of nucleoside and nucleotide with example, तो ये इसके एग्जाम्पल आ गए हमारे पास, ठीक है। ये क्या आ गया, इसके एग्जाम्पल आ गए कि डीऑक्सी एडिनोसाइन, डीऑक्सी गुआनोसाइन, ये एग्जाम्पल हो गए, डीऑक्सी साइटिडीन, डीऑक्सी थाइमिडीन। ये क्वेश्चन तुम्हारा वन मार्क्स में भी आ सकता है कि बताओ डीऑक्सी गुआनोसाइन में कौन सी शुगर होती है, कौन सा बेस होता है। तो <coughs> डीऑक्सी गुआनोसाइन में गुआनिन बेस होता है और डीऑक्सीराइबोज शुगर होता है। क्लियर है ये बात? ठीक है, आगे आते हैं। rna के, rna के अंदर क्या होगा? राइबोन्यूक्लिक एसिड, इसको क्या बोलते हैं? एडिनोसाइन। तो एडेनाइन बेस तो सेम है, एडेनाइन एडेनाइन, बस राइबोज शुगर जो शुगर है हमारी पेंटोज शुगर, वो क्या हो जाएगी? बदल जाएगी। क्लियर है ये बात? यहां तक बात समझ में आई? फटाफट बताओ, क्या nucleoside की सारी कहानी समझ में आई? ठीक है ना। गुआनोसाइन में guanine plus ribose sugar, cytidine में साइटोसिन प्लस राइबोज शुगर, ये इसके एग्जाम्पल में काउंट किए जाएंगे। क्लियर है यहां तक बातें? तो चलें फिर नेक्स्ट nucleotide. तो उम्मीद कर रहा हूं nucleoside पूरा अच्छे समझ में आ गया होगा, nucleoside के क्या-क्या कंपोनेंट है, ठीक है ना, और वो कैसे बनता है। अब आते हैं nucleotide की तरफ, ठीक है। तो nucleotide हैज थ्री कंपोनेंट, इसके पास कितने होते हैं? तीन होते हैं, यानी कि नाइट्रोजन बेस और पेंटोज शुगर, ये दोनों मिलकर तो क्या बना लेते हैं?
Nucleoside बनता है इनसे मिलके। अब पेंटोज शुगर भी दो टाइप के होते हैं, राइबोस और डीऑक्सीराइबोस। इसको अगर न्यूक्लियोटाइड लिखने को आ जाता है तो इसी को और डिटेलिंग कर सकते हो, नाइट्रोजन बेस दो टाइप के होते हैं वगैरह वगैरह, ठीक है ना। तो अब ये तुम्हारे बेटा दिमाग के ऊपर है, क्वेश्चन दो मार्क्स का है, तीन मार्क्स का है या पांच मार्क्स का है, उसी के हिसाब से चीजें इसमें क्या कर दोगे, एडअप कर दोगे। बात समझ में आ रही है? ठीक है। तो nucleoside बन चुका है हमारे पास। अब हमको क्या बनाना है, न्यूक्लियोटाइड। तो उसके अंदर हमको इस nucleoside के अंदर क्या जोड़ देंगे, फॉस्फेट ग्रुप, ठीक है ना। जो हमने पीछे देखा था कि nucleoside में क्या जुड़ जाता है, हमारा फॉस्फेट ग्रुप जुड़ जाता है और क्या बन जाता है, न्यूक्लियोटाइड। अब ये देखना पड़ेगा न्यूक्लियोटाइड के नाम से, जैसे कि rna का न्यूक्लियोटाइड है या डीएनए का न्यूक्लियोटाइड है, तो कह रहा है अच्छा when phosphate group is linked to five dash OH, कौन से OH पे जुड़ता है, फाइव डैश वाले पे, of nucleoside through phosphoester linkage. जो नाइट्रोजन बेस जुड़ी थी वो जुड़ी थी एन ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज से, ये किससे जुड़ी है, फॉस्फोइस्टर लिंकेज से। आ nucleotide is form, एक न्यूक्लियोटाइड फॉर्म हो जाता है। अब न्यूक्लियोटाइड ऑफ rna की बात करें तो इसको हम कहते हैं एडिनाइलिक एसिड या एडिनोसाइन मोनोफॉस्फेट, ठीक है। अब तुमसे कोई पूछ दे बताओ एडिनाइलिक एसिड के कंपोनेंट क्या क्या है, वन मार्क्स क्वेश्चन आ गया, टू मार्क्स क्वेश्चन आ गया। तो एडिनाइलिक एसिड का कंपोनेंट क्या क्या है इसके अंदर, एडेनाइन प्लस दूसरा क्या है, राइबोस शुगर, ठीक है, और प्लस फॉस्फेट ग्रुप, ठीक है ना। अब यहां पर क्या है, यहां इसके जो rna के जो न्यूक्लियोटाइड है इनमें सब में इतनी चीजें तो सेम रहने वाली है, ये सब सेम रहने वाला है, केवल यूरिडाइलिक में यहां यूरेसिल आ जाएगा, गुआनोसाइन में यहां गुआनिन आ जाएगा और साइटिडाइलिक एसिड में यहां साइटोसिन आ जाएगा, ठीक है ना। तो नाम से हमें पहचानना आना चाहिए कि ये न्यूक्लियोटाइड किसका है, rna का है या डीएनए का, यानी कि rna डीएनए दोनों क्या है, nucleic acid है, किस nucleic acid का ये न्यूक्लियोटाइड है। इसी तरह हम लोग बात करें डीएनए की तो डीऑक्सी एडिनाइलिक, तो यहां पर डीऑक्सी डीऑक्सी लगा, कहीं ना कहीं अपने आप चीजें क्लियर होती हैं। जैसे बात कर लूं डीऑक्सी एडिनाइलिक, तो यहां पर क्या हो जाएगा, इसके अंदर क्या है, एडेनाइन है प्लस डीऑक्सीराइबोस शुगर है, डीऑक्सीराइबोस शुगर है और प्लस साथ में क्या है, फॉस्फेट ग्रुप है, ठीक है ना। तो ये मेरे ख्याल से उम्मीद कर रहा हूं ये चीजें अब तुमको अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। ये क्या हो गए, न्यूक्लियोटाइड के कंपोनेंट की बात करें तो ये न्यूक्लियोटाइड के कंपोनेंट, और उसके एग्जाम्पल की बात करें तो ये उसके एग्जाम्पल। क्लियर है बातें। purines हो गया, pyrimidines हो गया, न्यूक्लियोटाइड के कंपोनेंट्स वगैरह हो गए। अब देखो हमारा क्या बनके तैयार हो गया, न्यूक्लियोटाइड हमारा बनके तैयार हो गया। अब बता। अच्छा ये कौन सा शुगर है, फटाफट बताओ, फटाफट फटाफट कमेंट करो, ये कौन सा है? राइबोस, क्योंकि दो और तीन दोनों पे OH लगा हुआ है तो ये राइबोस शुगर हो गया, ठीक है। ये बेस लग गया और ये मेरे पास क्या लग गया, फॉस्फेट ग्रुप लग गया। अब इसी को थोड़ा और डिटेल में देख लें, इस तरह से स्ट्रक्चर वाइज समझें कि एक नाइट्रोजन बेस लगा हुआ है, इस तरह से हम डायग्राम बना के दिखा सकते हो, है ना, याद रखने के लिए। इन डीएनए राइबो शुगर होता है, यानी कि टू और थ्री दोनों में OH लगा होगा। इन डीएनए डीऑक्सीराइबो शुगर होता है, केवल थर्ड वाले पे OH लगा होगा। फॉस्फेट ग्रुप कुछ ऐसा होता है, नाइट्रोजन बेस ऐसा होता है। डीएनए के नाइट्रोजन बेस ए जी, ए के साथ जी रहता है, टी के साथ सी रहता है। purines में ए के साथ जी हमेशा रहेगा, rna में केवल सी के साथ क्या लग जाता है, यू लग जाता है। तो एक छोटी सी न्यूक्लियोटाइड की समरी है ये। क्लियर है बातें? अब हम आते हैं फॉर्मेशन ऑफ न्यूक्लियोटाइड यानी कि structureofdna. अब हमारे पास क्या बन चुका है, ये न्यूक्लियोटाइड बन चुका है। अब यही न्यूक्लियोटाइड क्या होते हैं, देखो एक न्यूक्लियोटाइड ये है, हम डीएनए की बात कर रहे हैं यहां पर अभी, ठीक है। तो इसमें होता क्या, एक न्यूक्लियोटाइड ये रहा, उसी के नीचे जब डीएनए रेप्लिकेशन होता है एक और न्यूक्लियोटाइड आकर के उसके नीचे लग जाता है। बात समझ में आ रही है? और होगा क्या, ये वाला जो ओ होता है, ठीक है, ये वाला जो OH है इसका, ठीक है, और इसका जो फॉस्फेट होता है, यहां पर क्या रहता है, ये हमने माइनस दिखा रखा है, H रहेगा यहां मौजूद, तो यहां से जो ये H रहता है, ये, ये और ये, ये दोनों मिलकर क्या बना लेंगे, वाटर मॉलिक्यूल बना करके बाहर निकल जाते हैं। और ये देखो हमारे पास क्या बन गया, ये एक ऑलरेडी फॉस्फोडाइस्टर लिंकेज था हमारे पास, कैसा है ये लिंकेज, कौन सा होता है, फॉस्फोडाइस्टर लिंकेज, ठीक है। आ, ये लिंकेज कौन सा था, फॉस्फोइस्टर लिंकेज था। तो एक फॉस्फोइस्टर लिंकेज ये रहा और दूसरा एक ये रहा और एक ये रहा, तो दो हो गए ये, तो इसको हम कहते हैं फॉस्फोडाइस्टर लिंकेज। क्या बोल देते हैं, फॉस्फोडाइस्टर लिंकेज। एक तरफ इनके बेस लगे, अब ऐसे एक के नीचे एक, एक के नीचे एक, एक के नीचे एक, यानी कि ये आकर के इससे जुड़ते जाएंगे और चेन हमारी बनती चली जाएगी। ये बात समझ में आ रही है? तो देखो two nucleotide are linked through three dash five dash. Three dash five dash का मतलब एक का थ्री डैश और एक का फाइव डैश, है ना, इसका थ्री डैश और इसका फाइव डैश, इन दोनों के बीच में क्या होती है, बॉन्डिंग होती है, ठीक है। और फॉस्फोडाइस्टर लिंकेज बनता है, ठीक है। Similarly more nucleotide join and polynucleotide form, इस तरह और न्यूक्लियोटाइड आके जुड़ते चले जाएंगे और एक पॉलीन्यूक्लियोटाइड यानी कि डीएनए हमारा फॉर्म होना शुरू हो जाता है। अब देखो जरा यहां पर थोड़ा सा स्ट्रक्चर को समझाने की कोशिश की है मैंने, ध्यान से देखना। अच्छा ये तो ऑलरेडी है, ये देखो, ठीक है, ये फॉस्फेट ग्रुप, ये फॉस्फेट ग्रुप, ठीक है, यहां से ले लेते हैं, ये हमारा शुगर आ गया और ये थ्री डैश, ठीक है, इसके नीचे दूसरा, पहला शुगर, दूसरा शुगर, तीसरा, चौथा। इसी तरह एक दूसरी चेन चलती है, देखो इसमें चेन ना उल्टी होकर लगी, इसी चेन को ऐसे उल्टा करके लगाओ, ठीक है। ये एडेनाइन, ये एडेनाइन है, एडेनाइन के साथ क्या लगा, थाइमिन लगा हुआ है, ठीक है। तो एक ये लगा हुआ और यहाँ पे क्या बना, डबल बॉन्ड बन रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर क्या है, ये गुआनाइन है और ये साइटोसिन है, ये क्या हो जाएगा, साइटोसिन। यहाँ पे देखो एक, दो और तीन, यहाँ पे तीन बॉन्डिंग होती है हाइड्रोजन की, तो ये तीन बॉन्ड लगे होते हैं। तो देखो यहाँ पर किस तरह दिखाई पड़ेगा, ये इस तरह का स्ट्रक्चर जो बता रहा था मैं, ये शुगर आ गया, ये फॉस्फेट ग्रुप आ गया और ये बीच में बेस ए के साथ टी, जी के साथ सी, टी के साथ ए, ए के साथ टी, सी के साथ जी, ये बेस पेयरिंग है। ए और टी में दो हाइड्रोजन बॉन्ड पाए जाते हैं, जी और सी में एक, दो और तीन हाइड्रोजन बॉन्ड पाए जाते हैं। इस तरह से ये मेरे क्या हो गया, डीएनए का स्ट्रक्चर बनके तैयार हो गया। क्लियर है बातें, बात समझ में आ रही है? न्यूक्लियोटाइड ये एक पार्ट है न्यूक्लियोटाइड का, फिर दूसरा, फिर तीसरा, ये इस तरह से बनता चला जाएगा। और इसी स्ट्रक्चर को वापस मैंने यहां दिखाया है ताकि ये रिपीट हो जाए कि ये इस तरह बाद में क्या हो जाता है, कॉइल हो जाता है, कॉइल होकर के रहता है हमारी बॉडी के अंदर। और इसी के ऊपर बाद में rna का भी बनता है, तो rna एक सिंगल स्ट्रैंड रहता है। rna कैसे रहता है, सिंगल स्ट्रैंड रहता है, ठीक है। तो उम्मीद कर रहा हूं अब ये डीएनए का स्ट्रक्चर पूरा माइंड में सेट हो गया होगा, उसके तीन कंपोनेंट, ठीक है, नाइट्रोजन बेस, ठीक है, और फिर nucleoside और न्यूक्लियोटाइड क्या होते हैं, उनमें डिफरेंस क्लियर कट समझ में आ गया होगा उनके कंपोनेंट्स के बारे में। क्लियर है? जरा सा भी डाउट है अगर तो क्या करना है, यहां वीडियो पॉज कर देनी है, जाओ जाके मुंह पे पानी मार के आओ, ठीक है, फिर से बैठो, वापस रिवाइज करो और इसको अच्छे से सेट कर लो दिमाग में, ठीक है। चलें आगे। Now waste, Watson और क्रिक मॉडल। अब यहां पर क्या है, हम लोग जैसे डीएनए का स्ट्रक्चर की बात आती है, मान लो पांच नंबर में आ गया, तो यहां पर तुम सबसे पहले क्या करोगे, इसके नीचे यहां पर सबसे पहले डीएनए का स्ट्रक्चर बताओगे, है ना, जो हमने अभी ऊपर ऊपर डिस्कस कर लिया है कि इसके तीन पार्ट होते हैं, base, nitrogen, sugar, nitrogen base, phosphate group, फिर इसका ये, इसको पूरा थोड़ा सा डिस्क्राइब कर दोगे जब पांच नंबर में आएगा। फिर उसके बाद बताओगे इसके सैलेंट फीचर। होता क्या है, ये डीएनए कुछ आपस में इस तरीके से, जैसे हमने ऊपर देखा अभी, इस तरह से कॉइल हो जाते हैं, ये एक चेन ये और एक चेन ये, ठीक है ना। बीच में हमने सिर्फ क्या दिखा रखे हैं, बेस दिखा रखे हैं जो। अब देखो इसको हम लोग क्या कहते हैं, बैकबोन कह देते हैं। ये इस तरह चली आ रही है, ये बैकबोन में क्या क्या चीजें होंगी। अब देखो जैसे ये बैक बैकबोन है, ये ये बेस पेयर है बीच बीच में, ये helix of sugar phosphate backbone, ये जो बैकबोन है यहां पर, ये इसमें क्या क्या चीजें काउंट होंगी, बात समझ में आ रही है। इसमें हम लोग बहुत इजीली देख सकते हैं कि, थोड़ा छोटा करूं मैं इसे, ये देखो ये हमारे पास क्या है, ये बैकबोन है, यही चीज कॉइल हो जाती है, ठीक है, यही कॉइल हो रही है। तो यहां पर शुगर और फॉस्फेट, तो कोई पूछ ले अगर कि बताओ डीएनए का जो बैकबोन है, इसको बैकबोन कहा जाता है, ठीक है, उसमें कौन से दो मॉलिक्यूल पाए जाते हैं, तो शुगर और फॉस्फेट पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? शुगर और फॉस्फेट। तो शुगर फॉस्फेट की बैकबोन होती है, ये सब बातें बताना। बस यहाँ पे इस डायग्राम को अगर याद कर लिया तो इधर जो लिखना है हमारे लिए बहुत ज्यादा आसान हो जाएगा। कैसे आप समझते हैं, देखो इस तरह से कॉइल कर लेंगे। जब स्ट्रक्चर बनाओगे, जब स्ट्रक्चर बनाओगे तो इस टाइप से ना, इस टाइप से बना लोगे। अब यहां पर फिर क्या करोगे, इसमें सेम इस तरीके से जो इसकी लेंथ दिखाओगे, जो पूरा इसे इनकी जो डायमीटर रहता है पूरा, ये कितना है, 20 एंगस्ट्रॉम का होता है। बीच में एक लाइन इमेजिनरी ड्रॉ कर दें तो ये क्या कहलाता है, सेंट्रल एक्सिस की, इसी के अराउंड कॉइल रखे हैं। अगर ये 20 का है तो बीच से, बीचा बीच से यहां से लेकर यहां तक लेंथ कितनी होने वाली है, 10 एंगस्ट्रॉम, या एंगस्ट्रॉम में वैल्यू दे रखी है, ठीक है। अब अगर हम यहां पे बात करें, यहां एक जैसे होता है ना हमारा एक वेव होती है हमारी, एक हमारी क्या होती है, वेव होती है इस टाइप से। तो वैसे अगर मैं यहां से स्टार्ट करूं, एक वेव लेके चलूं ऐसे करके ऐसे, तो जो पूरा एक टर्न है इसमें 10 बेस पेयर, 1 2 3 4 5 6 7 8, और यहाँ पे नहीं हुआ है, 10 होता है। टोटल कितने पाए जाते हैं, 10। तो हम लोग कर लेते हैं, देखो यहाँ से काउंट करते हैं, यहाँ से लेके यहाँ तक, जैसे होता है ना लोग क्रेस्ट और ट्रफ रहता है हमारे पास, या तो यहाँ से यहाँ काउंट करें या यहाँ से यहाँ काउंट कर लें। तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9, एक यहाँ पे मतलब रिप्रेजेंट नहीं हो पाया, कोई बात नहीं। तो टोटल यहाँ से लेके मतलब एक टर्न में कितने होते हैं, 10 बेस पेयर होते हैं। और एक टर्न की जो लंबाई होती है वो कितनी होती है, 34 एंगस्ट्रॉम। ध्यान रखना, इसी को नैनोमीटर में कुछ बुक्स में दे रखा होगा तो 0.34 नैनोमीटर लिखा होगा, ठीक है। अगर यहां से लेकर यहां तक की लंबाई 34 एंगस्ट्रॉम है तो दो बेस पेयर के बीच में लंबाई की दूरी कितनी हो जाएगी, डिवाइड कर देंगे 10 से, तो कितना आ जाएगा, 3.4 एंगस्ट्रॉम। ये सब बातें बतानी है, ठीक है। अब इसमें जरा गौर से देखना, ये वाला ग्रुप, अब इसको थोड़ा यहां से समझते हैं हम लोग। ये देखो, ये, आ, ठीक है, क्रॉस पेयरिंग माइनर, ठीक है, क्या ये देखते हैं हम लोग। ये देखो, ये वाला टर्न देखो और फिर ये वाला टर्न देखो, तो ये छोटा सा ग्रुप बन रहा है, पतला सा, और ये काफी चौड़ा है ना। ये देखो, ये इतना चौड़ा है और ये केवल इतना सा है ग्रूव, ग्रूव मतलब एक गुफा टाइप की। तो इसको हम लोग कहते हैं माइनर ग्रूव। एक होती है हमारे पास माइनर ग्रूव, ठीक है, और एक होती है मेजर। ये देखो, ये मेजर, ठीक है ना, ये मेजर है यहां से, ठीक है। तो ये आएगी इस टाइप से, तो ये मेजर ग्रूव है, ग्रूव एक गुफा टाइप की, और ये छोटी ग्रूव है, तो माइनर ग्रूव, ठीक है। ये 0.6 नैनोमीटर की होती है और ये मेजर ग्रूव, इसकी जो रहती है लेंथ वो कितनी रहती है, 1.2 मीटर की रहती है। बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो ये इस तरीके से हमारे पास क्या रहेगा, डीएनए का स्ट्रक्चर आ जाता है। अब हम इसको पढ़ लेते हैं, लिखना कैसे है, क्लियर है। ये डीएनए का स्ट्रक्चर तुमको बनाने की प्रैक्टिस करनी है। अब आते हैं फटाफट यहां पर टू हेलिकल, हेलिकल मतलब जो हेलिकली इस टाइप से, ये हेलिकल कहलाता है। पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन, एक चेन ये है, एक चेन ये है, दो चेन है, पॉलीन्यूक्लियोटाइड है। और स्ट्रैंड कह लो are spirally coiled clockwise, ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमती हैं ऐसे ऐसे करके, ठीक है। Around a common central axis, एक कॉमन सेंट्रल एक्सिस होती है, उसी के एक्सिस को लेते हुए उसी के आसपास इस तरह कॉइल करती है आपस में, forming a right handed double helix of 20 angstrom thickness. इसकी थिकनेस कितनी है? 20 एंगस्ट्रॉम। और ये कैसा होता है? राइट हैंडेड डबल हेलिक्स। कई तरह के होते हैं, राइट हैंडेड, लेफ्ट हैंडेड। अपने पास जो वाटसन वाला है वो राइट हैंडेड है, ठीक है। बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाना डीएनए के, डीएनए के डिटेल में जाओगे तो फिर घुस जाओगे अंदर। The two chains, the two chains have anti parallel polarity. Anti parallel polarity से क्या मतलब है, इसको मैं यहां समझाता हूं। एंटी पैरेलल से देखो, इसका कौन सा एंड फ्री है? 5 डैश एंड। इस तरफ देखेंगे तो कौन सा एंड फ्री है? 3 डैश एंड। समझ रहे हो, आ रही है बात, ठीक है। और इसका अपोजिट, इसी चेन के अपोजिट जाएंगे, एक तरफ 3 डैश एंड तो दूसरी तरफ कौन सा खाली रहेगा। अगर इसकी बनावट को तुम इमेजिन करो, ठीक है, अगर तुम इसकी बनावट को इमेजिन करोगे तो एक तरफ 5 डैश एंड खाली रहेगा, एक तरफ 3 डैश एंड खाली रहेगा। और जब दूसरी चेन इसके बाजू में आके लगेगी तो उल्टी होकर के लगेगी, तो दूसरी तरफ क्या होगा, 5 डैश के सामने 3 डैश एंड रहेगा और 3 डैश एंड के सामने 5 डैश एंड रहेगा। बात समझ में आ रही है, क्लियर है। इसी को हमने कह दिया एंटी पैरेलल, एक ऐसा है तो एक ऐसा है, एंटी पैरेलल बोल दिया जाता है इसको। तो the two chains have anti parallel polarity, इनकी पोलैरिटी कैसी होती है, एंटी पैरेलल होती है। It means if one chain has the polarity 5 dash 3 dash, एक 5 डैश 3 डैश है तो दूसरी कैसी होगी, 3 डैश 5 डैश होगी। क्लियर है बात? यही सब बातें छोटी मोटी लिखनी है, अगर थोड़ा बहुत तुम्हें याद है ट्वेल्थ का तो वही लिखना है। The nitrogen bases in two strands are paired through the hydrogen bond. ये कैसे पेयर होती हैं? हाइड्रोजन बॉन्ड से पेयर्ड होती हैं। ये देखा भी हमने पीछे, जो नाइट्रोजन बेसेस होते हैं उनके बीच में <coughs> क्या पाए जाते हैं, हाइड्रोजन बॉन्ड पाए जाते हैं, ठीक है। ये सारी बातें वाटसन और क्रिक ने ढूंढी थी। ओके, इनको हम बेस पेयर कहते हैं। Adenine form 2 hydrogen bond with thymine और गुआनिन बनाता है 3 हाइड्रोजन बॉन्ड विद साइटोसिन। तो ये चीज हम लोगों ने यहाँ पे भी देखी थी कि जो एडेनाइन है वो 1 और 2, दो हाइड्रोजन बॉन्ड बना रहा है, और जो गुआनाइन है वो साइटोसिन के साथ 1, 2 और 3, क्योंकि इनका स्ट्रक्चर ही ऐसा है कि यहाँ 3 जगह से बॉन्डिंग हो सकती है, तो 3 हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है ये। आगे आते हैं, Each complete turn of double helix is 3.4 nanometer, that is 34 angstrom. Uh, ठीक है, 9 डिवाइड बाय 10, 34 एंगस्ट्रॉम। अच्छा हाँ, ये 10, ये गलत हो गया यहाँ पर। जब 10 से डिवाइड करेंगे तो ये कितना आएगा, 3.4 आएगा। पूरा जो एक टर्न होता है वो कितना होता है, थर्ट-, अ, 3.4 नैनोमीटर या 34 एंगस्ट्रॉम का होता है लंबा, एंड कंप्राइज 10 बेस पेयर। इसके अंदर कितने होते हैं काउंट किए थे हमने, 1 2 3 4 10 बेस पेयर पाए जाते हैं। दिस मींस that, इसका मतलब हो गया The base pair यानी कि क्रॉस बार, बेस पेयर का मतलब ये वाले जो क्रॉस बार हैं, are stacked upon one another. ये जब इस तरह घूम के लगे होते हैं तो एक के ऐसे जब कॉइल हो रहा है तो एक के ऊपर एक आ जाते हैं स्टैक, जैसे कॉइन लगे होते हैं, अगर इसको गौर से देखेंगे तो ये एक के ऊपर एक आ जाते हैं इस टाइप से, स्टैक अपॉन वन अनदर, ठीक है, वन अनदर, uh, 0.3 नैनोमीटर अपार्ट। इनके बीच की दूरी कितनी है? केवल 3.4 एंगस्ट्रॉम या 0.34 nanometre. That is each base pair occupies 0.34 nanometre length of the helix, यानी कि दो बेस पेयर के बीच की लेंथ रहेगी पूरे हेलिक्स में 0.34 की रहेगी। The plane of one base pair stacks over the other, जो एक बेस पेयर का प्लेन होता है, यानी बेस पेयर एक ये है, इसके ऊपर एक दूसरा आ रहा है, ये वाला आ गया, इसके ऊपर ये वाला आ गया, एक के ऊपर एक आते हैं डबल हेलिक्स में। This in addition to hydrogen bond confers stability of the helical structure. Hydrogen bond के अलावा ये लोग जो एक के ऊपर एक आते हैं, इससे इनको और भी ज्यादा स्टेबिलिटी मिल जाती है। क्लियर है बातें? ओके, तो यहाँ तक हमारे पास क्या था, ये watson Crick model था। ध्यान रखना, अगर 5 नंबर में आया है structure of dna, केवल structure of dna आता है तो उसमें पहले तुम्हें स्ट्रक्चर को थोड़ा सा बताओगे और फिर ये watson Crick model का बना करके एक्सप्लेन करना है। 5 नंबर में अगर आता, 3 नंबर में आया तो केवल ये साइलेंट फीचर बना करके फटाफट इसको एक्सप्लेन कर सकते हो। क्लियर है बातें? अब आ जाते हैं अपना rna, ribonucleic acid. Simple है, इसमें कुछ करना ही नहीं है हमको। डेफिनेशन देख लें क्या है। Ribonucleic acid abbreviated as rna is a nucleic acid present in all living cells, सब में पाया जाता है। That has structural similarity to DNA. हम पीछे पढ़ते आए हैं अभी कि rna और डीएनए का स्ट्रक्चर सेम रहता है, केवल एक शुगर का अंतर रहता है और एक नाइट्रोजन बेस का अंतर रहता है। Unlike DNA however RNA is most often single stranded. ये <clears throat> जो rna है डीएनए की तरह डबल स्ट्रैंड ना होकर के सिंगल स्ट्रैंड रहता है ना, केवल एक धागा में रहता है इस तरीके। इसके ये जो बेस पेयर होते हैं खाली रहते हैं, वो सिंगल स्ट्रैंड रहता है। An RNA molecule has a backbone made up of alternating phosphate group and the sugar ribose. वहाँ पर क्या था, फॉस्फेट ग्रुप और डीऑक्सीराइबोस शुगर था। यहाँ बैकबोन किसकी बनी हुई है, फॉस्फेट और राइबोस शुगर की बनी हुई है, <coughs> रादर देन डीऑक्सीराइबोस। यहाँ पे डीऑक्सीराइबोस नहीं होता है जो कि डीएनए में पाया जाता है। Uh, attached to each sugar is 1 और 4 बेसिस एडेनाइन, यूरेसिल, साइटोसिन और गुआनिन। मतलब वही सारी बातें बतानी है rna को लेकर के, यहाँ अब बता सकते हो मेरे ख्याल से। Different types of RNA exist in cell, कई तरह के rna पाए जाते हैं, जैसे कि मैसेंजर rna, राइबोसोमल rna जो राइबोसोम जिसका बना होता है, ठीक है, transfer RNA, transfer RNA help करता है हमारा ट्रांसक्रिप्शन में, ठीक है। इन एडिशन इसके अलावा some RNA are involved in regulating gene expression. कुछ rna जीन एक्सप्रेशन यानी कि जीन्स कैसे अपने आप को एक्सप्रेस करेंगे, कौन सा जीन काम करेगा कौन सा नहीं करेगा, उसमें कुछ rna इन्वॉल्व होते हैं। Certain virus use RNA as their genetic मटेरियल। कुछ वायरस के अंदर rna ही क्या होता है, जेनेटिक मटेरियल होता है। क्लियर है? स्ट्रक्चर के बारे में बात करेंगे तो एज डिस्कस अबव, क्योंकि हमारे कोर्स में लिख दिया है rna एंड इट्स फंक्शन। तो अब rna में क्या बताएं, तो ये डेफिनेशन में लिख सकते हो, और बाद बाकी जो पूरा पूरा पीछे हमने स्ट्रक्चर डिस्कस किया साथ साथ में rna डीएनए का, वो यहाँ पे एक्सप्लेन कर सकते हो। अब यहाँ बात कर लेते हैं इसके किसके फंक्शन की। मैसेंजर rna पता है हमको प्रोटीन बनने में हेल्प करता है, तो ये क्या करता है, ट्रांसफर करता है, एमआरएनए लिखते हैं इसको, transfer genetic information from genes to ribosome, ठीक है ना। तो mRNA genes to ribosome to synthesize protein, यानी कि जो मैसेंजर rna है वो राइबोसोम की हेल्प से अल्टीमेटली प्रोटीन बनाने में हेल्प करता है। Heterogeneous nuclear RNA HNRNA serve as the precursor for mRNA and other RNA, यानी कि सबसे शुरुआत में जो rna बनता है डीएनए के ऊपर वो हेटेरोन्यूक्लियर rna होता है, वो बाद में कट पिट कर हमारा एमआरएनए बन जाता है। ट्रांसफर rna ट्रांसफर करता है अमीनो एसिड को to mRNA for protein synthesis. ये ट्रांसफर rna अमीनो एसिड ले जा करके जोड़ने में हेल्प करता है। जब प्रोटीन बन रही होती है तो अमीनो एसिड को ले जाता है और जोड़, जुड़वाता है कि कौन सी प्रोटीन बननी है। राइबोसोमल rna, इससे राइबोसोम बना होता है, provide structural framework for ribosome, यानी कि इन राइबोसोम, राइबोसोमल rna का ही हमारा राइबोसोम बना हुआ होता है, स्ट्रक्चर उसी का बना हुआ होता है। Small nuclear RNA involve in mRNA processing, जब एमआरएनए बन रहा होता है उसमें ये हेल्प करते हैं। <clears throat> स्मॉल न्यूक्लियोलर, ये न्यूक्लियर है, nucleolar S N O RNA plays a key role in processing of rRNA molecule, यानी राइबोसोमल rna की प्रोसेसिंग में हेल्प करते हैं। Small cytoplasmic RNA S C RNA involve in selection of protein for export, कौन सी प्रोटीन एक्सपोर्ट करनी है, बाहर भेजनी है, उसमें हेल्प करते हैं ये। Transfer messenger RNA T M RNA mostly present in bacteria, ये ज्यादातर किसमें पाए जाएंगे, बैक्टीरिया में पाए जाते हैं। Add short peptide tag to protein, protein में एक छोटा सा चेन, पेप्टाइड चेन जोड़, जोड़ देते हैं to facilitate the degradation of incorrectly synthesize protein, जिससे कि कोई प्रोटीन जो गलत सिंथेसाइज हो गई है वो टूट जाए और हट जाए। क्लियर है? तो इसके फंक्शन ये है, कुछ और जो तुम्हें इजी लगते हो वो याद कर सकते हो, जरूरी नहीं है कि ये सामने रख करके याद रखो, ये रखो तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज डायरेक्ट तुम फंक्शन याद रख सकते हो। क्लियर है? और इस तरीके से हमारा ये लेक्चर एक ही लेक्चर उसमें वीडियो में खत्म हो जाता है। उम्मीद कर रहा हूं चीजें समझ में आई होंगी। हाँ, थोड़ी सी डिफिकल्टी होगी स्टार्टिंग में, क्योंकि जिनको बिल्कुल नहीं आइडिया है, ठीक है, जिनको आइडिया है उनको लेक्चर मेरे को उम्मीद कर रहा हूं अच्छा लगा होगा, मजा आया होगा पढ़ के, ठीक है ना। और नोट्स डिस्क्रिप्शन में, ठीक है ना, मेरा नंबर, बहुत बच्चे कॉल करते हैं, बड़ा अच्छा लगता है। इस समय काफ़ी सारे बच्चों के एग्जाम हुए हैं जो दूसरे, अ, उसमें हुए हैं, उनकी कॉल आ रही है, वो बहुत खुश हैं जो मैंने प्रीवियस ईयर के पेपर डिस्कस किए थे, उनसे काफ़ी हेल्प हो गई उन बच्चों की, ठीक है ना। तो आगे जो बच्चों ने अगर नहीं देखे हैं और पेपर देने वाले हैं जल्दी, तो वो लोग उसको देख करके डिस्कस देख लें पैटर्न फर्स्ट ईयर वाले कि किस तरह से पैटर्न आने वाला है। क्लियर है? और ये अपना ऐप है जहाँ पे ये सारी फैसिलिटीज मिलने वाली है, ठीक है। कोर्स ग्यारह सौ रुपये और इंस्टॉलमेंट में भी कर सकते हो फाइव फिफ्टी, फाइव फिफ्टी करके, ठीक है ना। जैसे चाहो वैसे पढ़ो, चाहे ऐप से, चाहे यूट्यूब से, चाहे खुद से, जैसे मर्जी पढ़ो, लेकिन रिवीजन जरूर करो, ठीक है ना। रिवीजन पक्का करोगे। ओके, ऑल द बेस्ट।